सारे काके ताऊआ ने, सारी काकी ताइया ने, सारे सफीदों वाले ने, सारे पिल्लू खेड़े वाले ने और भाई सारे खासकर बुरायण वाले ने मेरी ओर तै राम राम। मैं हूँ थारा हरियाणवी पत्रकार विक्की। और जब बात करा चुनाव की, चुनाव जो है भाई थमने पता है तेईस तारीख ने रिजल्ट आना है। दिल्ली कौन ब्याह के लिया होगा और कौन बारात में गया, ये तेईस ने बेरा लगेगा। लेकिन चुनाव अगला भी आने वाला है, क्योंकि पहले चंडीगढ़ जो है कहीं ना कहीं शुरू हो चुका है, पहले दिल्ली, अब जो है चंडीगढ़ की जो है कहीं ना कहीं लोग बारात में जाने की तैयारी कर चुके हैं। आज जब बात करा बुरायण की, बुरायण में लगभग जो है पंद्रह सौ वोट है भाई। और जब बात करा लगभग पाँच सौ साढ़े पाँच सौ परिवार इस गांव में रहते हैं भाई। और हम बात करांगे सब प्रसिद्ध समाज सेवी हैं हमारे साथ, जो कि चुनाव जो है विधानसभा का लड़ने का जो है बन बन जो है कहीं ना कहीं बना चुके हैं। और उन आज जब मैं बात करूं, उन्होंने शुरुआत डोर टू डोर गांव से, अपने ही गांव से, क्योंकि बुरायण कलवा से वो जो है अपना संबंध, अपना परिचय रखते हैं। और वो जो है आज ये शिव मंदिर के बाहर मैं अभी खड़ा हूँ, यहाँ से जो है इन्होंने शुरुआत कर दी है। आज से जो है इन्होंने अपने लिए लोगों से अपील करनी शुरू कर दिया है, वोट मांगना अभी से जो है चुनाव की जो है तैयारी कर चुके हैं। चुनाव का जो है कहीं ना कहीं कमर इन्होंने कस लिया है। बात करते हैं राजवीर जी, आज आप डोर टू डोर है, क्या कुछ प्रोग्राम?
ऐसा है विकास जी, सबसे पहले तो मैं आपका धन्यवाद करता हूँ, आप हमारे गांव बुरान में पधारे। और हमारा आज से हमने अपना जो विधानसभा का इलेक्शन होना है उसके लिए तैयारियां शुरू कर दी हैं। भगवान शिव के मंदिर में यहाँ पे हम माथा टेक करके उसके बाद पूरे गांव में डोर टू डोर सबको राम राम करके और सबको ये हाजिरी लगा करके मैं आ रहा हूँ और आने वाले इलेक्शन की तैयारी कर रहे हैं।
राजवीर जी एक ऐसे व्यक्तित्व के धनी है, एक ऐसे प्रसिद्ध समाज सेवी हैं जिनकी जितनी बड़ाई करी जाए उतनी कम है, क्योंकि अभी इनके पास, क्योंकि छोटे से परिवार से उन्होंने जो है शुरुआत करी, कहीं ना कहीं इनके जो मैं अगर लंबा चौड़ा परिचय दूँ तो शाम हो जाएगी, क्योंकि इन्होंने एक आम परिवार में जन्म लिया। उसके बाद नेवी में ये लगभग पंद्रह साल जो है इन्होंने कमांडेंट की पोस्ट पर जो है सेवाएं दी। उसके बाद जो है केंद्र सरकार में जो है ये अच्छे बड़ी पोस्ट पे गजटेड ऑफिसर पे ये रहे हैं। अभी जो इन्होंने रिजाइन अभी डाला क्योंकि अभी भी इनकी 2024 तक जो है सेवाएँ अभी बाकी थी, लेकिन लोगों लोगों की जो सेवा करने का इनका मन पिछले कई सालों से बना हुआ था, क्योंकि लगभग सौ से ज़्यादा ऐसे कार्य है, क्योंकि पिल्लूखेड़ा एक ऐसा ब्लॉक है जहां सरकार द्वारा कोई खास सुविधा नहीं दी गई। ऐसे में कोई आदमी बीमार हो जाता था तो उसके लिए एम्बुलेंस की कहीं ना कहीं ज़रूरत होती थी तो वो समय पे नहीं मिलती थी। ऐसे में जो है इन्होंने एम्बुलेंस की जो है यहाँ सेवाएं दी थी। सबसे बड़ा कार्य इन्होंने यहीं से जो है शुरू करा था। ऐसी जब मैं बात करूं गौशालाओं में कहीं बाइक देने का काम है, कहीं सौ मन जो चारा देने की बात है, बहुत सारी गौ गौशालाओं के अंदर इन्होंने चंदा देने का काम करा है, कहीं बाइक देने का काम करा है। और खेला की जब बात करा, क्योंकि हमारा हरियाणा प्रदेश खेलों से जाना जाता है, और भाई इस मंदिर के जहाँ सामने मैं अभी खड़ा हूँ, इसकी एक बहुत बड़ी हिस्ट्री है, मैं बता देता हूँ। ये 700 साल पुराना मंदिर है और मुख्यतः ये शिव मंदिर है। और शिव मंदिर के जब मैं बात करूँ, शिव मंदिर के साथ साथ यहाँ भैरव मंदिर भी है, जो कि 500 सालों से अखंड जोत जो है अभी इसके अंदर जो है जली जलती रहती है। और मैं बात करूँ माता का भी मंदिर इसके अंदर है, खास विशेषताएं है, वहाँ भी जो है अखंड जोत यहाँ जो चौबीस घंटे जलती रहती है। और यहाँ खेलों की अगर मैं बात करूँ, खेलों में विशेष ध्यान, विशेष सहयोग राजवीर शर्मा द्वारा दिया जाता है, क्योंकि सहयोग से ही यहाँ खेल हो पाते हैं। क्योंकि सरकार वादे तो बड़े बड़े करती है, लेकिन अभी धरातल पे जाने में बहुत टाइम लगेगा। और आपने विधायक के लिए जो वोट मांगनी शुरू कर दी है, अभी कोई पार्टी से लड़ने का मन है या जनता की टिकट का है?
ऐसा है विकास जी, अभी मैं अपने लेवल पे अपने भाईचारे को, अपने गांव को और अपने जो मेरे सिस्टम से लोग जुड़े हुए हैं उनके साथ मैं मिल रहा हूँ, बातचीत कर रहा हूँ। जहाँ तक पार्टी वाली बात है, अभी तक मैंने कोई फैसला नहीं लिया कि मैं किस पार्टी के साथ जाऊँगा, लेकिन आने वाले टाइम में ये जो चुनाव रूपी नदी है इसको पार करने के लिए एक नाव चाहिए। नाव किसी पार्टी की टिकट होती है, तो आने वाले टाइम में ज़रूर किसी न किसी की नाव पे मैं सवार होऊंगा और इस नदी को पार करने की कोशिश करेंगे। और अगर मौका मिला, किसी की नाव नहीं मिलती है तो अपनी नाव बना करके, जिसको निर्दलीय कहते हैं, मैं इस इलेक्शन को लड़ूंगा।
अच्छा, बात करी जाए, आप वेल सेटल्ड हो, क्योंकि आपके पास व्यवसाय के लिए भी आप आज के समय में आ, क्योंकि गांव में भी मैं घुमा हूँ, सारे लोग कहते हैं कि वेल सेटल्ड है राजवीर जी और पढ़े लिखे भी हैं, लेकिन समाज सेवा ही क्यों? क्योंकि व्यवसाय में भी आप आगे जा सकते थे।
विकास जी, ऐसा है कि मैंने जो अपना बचपन देखा है, ये बुरान जो गांव है ये मेरी कर्म भूमि है। यहाँ मैंने अपना बचपन बिताया है और मैंने यहाँ बहुत गरीबी के दिन यहाँ मैंने अपने गुजारे हैं। तो मैं जब भी कभी सोचता हूँ कि अगर भगवान ने आज मेरे को साधन संपन्न बनाया है तो मैं लोगों की मदद करूँ, क्योंकि मैंने मदद महसूस करी है। जब मैं बचपन में था तो हम देखते थे कि हमें ज़रूरत थी तो हमें मदद चाहिए थी लोगों की। आज मेरे जैसे भी बहुत भाई हैं, तो मेरी सोच यही है कि जितने भी लोगों की मदद हो सके समाज सेवा के माध्यम से लोगों की मदद करनी है। मेरे को राजनीति नहीं करनी है। राजनीति तो एक माध्यम अपनाना है, उस माध्यम के तहत मैं एक समाज का काम करूंगा, समाज हित का काम करूंगा, लोगों की भलाई का काम करूंगा। मैं
राजवीर की खास बात मैं आपको बता दूं, क्योंकि चुनाव के अंदर एक जातिगत आंकड़ा हर पार्टी हर आदमी देखता है, क्योंकि लगभग सफीदों की जब मैं बात करूं तो पच्चीस हज़ार वोट ब्राह्मणों के यहाँ हैं और प्लस इनका जो गांव का पांच गांव छः गांव जो कुंडुओं के पड़ते हैं उनमें जो है विशेष लगाव है और उनका जो अपार समर्थन इनको मिल रहा है। ऐसे में जब मैं बात करूं पच्चीस हज़ार से जो स्टार्टिंग हो रही है, प्लस कुंडुओं के गांव हैं और हल्का अगर मैं बात करूं वो अलग से अगर बात करूं तो एक अपार जन समर्थन यहाँ मेरे को दिखाई दे रहा है और जो कि जीत का कहीं ना कहीं नज़दीकी माना जा सकता है। ऐसा कैंडिडेट कहीं ना कहीं दूसरों को पछाड़ सकता है। क्या कहोगे?
ऐसा विकास जी, मेरे पास हमारे गांव का पूरा समर्थन है, सभी लोगों के साथ मैं सामाजिक तौर पे जुड़ा हुआ हूँ। मेरे को इस तरह की कोई भी चिंता की बात नहीं है कि आने वाले इलेक्शन में हमें परेशानी होगी, क्योंकि दो गांव से तो मैं संबंध रखता हूँ। लुधियाना मेरी जन्मभूमि है, बुरान मेरी कर्मभूमि है। कालवे से मैंने दसवीं पास की है। पिल्लूखेड़ा मंडी में हमारे पिताजी चाय की दुकान करते थे, तो ये पूरा पिल्लूखेड़ा ब्लॉक मेरा अपना घर से भी फालतू है। और सफीदों ब्लॉक के अंदर मैंने बहुत सामाजिक कार्य करके, बहुत लोगों से जुड़ करके एक अच्छा लोगों के साथ जनसंपर्क मैंने बना करके रखा है, जो आने वाले टाइम में मेरे लिए मददगार सिद्ध होगा।
मैं बात करूं सफीदों के पिल्लूखेड़ा ब्लॉक की, पिल्लूखेड़ा ब्लॉक में अगर 2014 के चुनाव के आंकड़े अगर मैं उठा के देखूं, जो मौजूदा विधायक है जसवीर देसवाल, इसी बेल्ट के लोगों ने उनको कहीं ना कहीं ताजपोशी दी थी, कहीं ना कहीं विधायक बनाया था। अब की बार उनकी भी राह जो है कहीं ना कहीं जिस प्रकार से राजवीर शर्मा को जो है समर्थन मिल रहा है, अब की बार जो है राह जो है अब की बार कहीं ना कहीं उल्टी दिखाई दे रही है, क्योंकि समर्थन राजवीर शर्मा की तरफ जा रहा है। ऐसे में विधायक के लिए कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ी चुनौती का संकेत यहाँ से हमें मिल रहा है। सर राजवीर जी, अगर आप विधायक बनते हैं, किस प्रकार के कार्य है, खासकर पिल्लूखेड़ा ब्लॉक की मैं बात करूं, आप करने की आपकी एक रोड मैप है, क्या रोड मैप है?
जहाँ तक पिल्लूखेड़ा ही बात करते हो, पिल्लूखेड़ा मंडी एक ब्लॉक है, सब तहसील का दर्जा है, लेकिन पिल्लूखेड़ा के अंदर कोई भी निकासी का साधन नहीं है। पानी वहाँ पे थोड़ी सी बूंद होते ही घुटने घुटने तक सड़कों के ऊपर पानी भर जाता है, कोई सीवरेज का सिस्टम नहीं है। एक शर्म की बात है कि वो तहसील होने के बाद भी इतनी सरकार आ ली, इतने यहाँ विधायक मंत्री बन करके रह लिए, उसकी कोई पिल्लूखेड़ा ब्लॉक की किसी ने सुध ही नहीं ली है। और दूसरा जो स्वास्थ्य की सेवाएं हैं, जो शिक्षा की व्यवस्था है, रोजगार के साधन हैं, उनके बारे में सब मैंने एक बहुत बड़ा रोड चार्ट प्रिपेयर किया हुआ, एक प्लान प्रिपेयर किया हुआ है, उसके तहत मैं मदद करूंगा, कोशिश करूंगा। अगर विधानसभा में जाते हैं, गुड़गांव और फरीदाबाद इतना बड़ा इंडस्ट्रियल एरिया है, वहाँ पे हमारे सफीदों, रोहतक, जींद के बच्चों को कोई आईटीआई वालों को, डिप्लोमा वालों को कोई भी नौकरी नहीं देता है। विधानसभा में जाएंगे तो कम से कम हमें सत्तर परसेंट रिजर्वेशन चाहिए, ताकि हमारे बच्चे सफीदों, गुड़गांव और फरीदाबाद में जाकर के नौकरी कर सकें। हमारे यहाँ यहाँ पे तो इंडस्ट्रीज़ नहीं है, फैक्ट्री नहीं है, ना कोई किसी ने उद्योग लगाने की कोशिश करी। मैं विधानसभा के अंदर जाता हूँ तो इस मुद्दे को बड़े जोर शोर से उठा के हल्के के अंदर एक बढ़िया रोजगार का प्रबंध करेंगे।
बात करी जाए बहत्तर गांव की, क्योंकि बहत्तर गांव से ज़्यादा ही हो गए हैं अब। बा, बात करो सफीदों विधानसभा की, विधानसभा में कैसे आप कवर करोगे और क्या आपका अभी आप डोर टू डोर गांव बुरायण में कर रहे हो, क्या सारे गांव में ऐसा रहेगा या कुछ अलग से रोड मैप रहेगा?
नहीं, अभी मेरी शुरू की जो प्लानिंग है वो डोर टू डोर जाने की है। आज पहले मैंने अपने गांव से यहाँ से शुरू किया है, फिर मैं अपने दूसरा गांव लुधाना जाऊंगा कल या परसों में जैसे भी प्रोग्राम बनेगा। फिर एक तरफ से बिड़ताना लेंगे, एक दिन भुसलाना लेंगे, पूरे हल्के को मैं इधर से उधर पूरा एक बार रोड टू रोड क्रॉस कर दूंगा, जिसमें ज़्यादा से ज़्यादा मेरे को दो महीने लगेंगे। उसके बाद पूरा जनसमूह बना करके फिर जो भी मोटरसाइकिल रैली निकालनी है या ट्रैक्टर रैली निकालनी है, एक पूरा जनसमर्थ जनसंपर्क और जनसमर्थन लोगों को जोड़ेंगे साथ में।
नौकरी से आप रिजाइन दे चुके हैं, क्या परमानेंट अब सफीदों आपका डेरा रहेगा?
जी बिल्कुल परमानेंट मेरा सफीदों डेरा रहेगा और मैं नौकरी से अपना रेजिग्नेशन सबमिट कर चुका हूँ। वो हो सकता है महीना डेढ़ महीने में स्वीकार कर लिया जाएगा और मैं परमानेंट यहीं रह करके इन्हीं लोगों के साथ मिल करके यही काम करना है मेरे को, लोगों की सेवा।
क्योंकि लोगों की खास समस्या रहती है कि विधायक बनने के बाद विधायक चंडीगढ़ चले जाते हैं या पानीपत चले जाते हैं या जींद चले जाते हैं, कि यह समस्या इस बात को लेके
इस तरह की कोई परेशानी नहीं आएगी। राजवीर शर्मा बुरान में मिलेगा या लुधियाना में मिलेगा या पिल्लूखेड़ा मंडी में मिलेगा, उसके सिवाय पूरे हल्के के गांव में मैं खुद जाया करूँगा। मेरे को ढूंढने की जरूरत नहीं पड़ेगी, मेरे मैं खुद लोगों के पास जाऊंगा ताकि लोगों को परेशानी ना हो कि लोग मेरे पास आएँ।
और भी लोग हमारे साथ हैं, उनका भी हम कहीं ना कहीं, क्योंकि राजवीर शर्मा ने विधायक लड़ने का फैसला ले चुके हैं और कहीं ना कहीं हम भी ground report, ground reality check करने के लिए बुरायण गांव में पहुंचे थे और हमने देखा कि डोर टू डोर राजवीर शर्मा लोगों से वोट के लिए अपील और सहयोग की बात कर रहे थे। तो हम लोग और लोगों से भी जानने की कोशिश करेंगे। अब की बार चंडीगढ़ बारात की तैयारी राजवीर शर्मा ने कर ली, क्या लगता है कौन जाएगा बारात में?
हमारी तरफ से तो फाइनल है जी।
अच्छा,
गांव में एक तरफा जी, हल्के में भी हमारी तरफ से पूरा सपोर्ट रहेगा।
गांव में गांव में पंद्रह सौ वोट है, कितना भुगतान राजवीर शर्मा के पक्ष में होने वाला है?
पंद्रह सौ पूरा ही है।
और ये जो और लोग भी हैं जो विधायक बने हुए हैं या पहले विधायक रह चुके हैं, उनका क्या रहने वाला है बुरायण में?
बस हमारा तो एक तरफा रहेगा, एक तरफ ही पोलिंग करेंगे, किसी को बुलाएंगे नहीं, एक तरफ ही पोलिंग करेंगे।
कुछ करे नहीं यहाँ।
एजेंट भी नहीं बनेगा दूसरी पार्टी का तो कोई।
कहीं ना कहीं दूसरी पार्टियों को बड़ा झटका है, क्योंकि यहाँ कोई भी एजेंट नहीं बनेगा, क्योंकि अब की बार बुरायण, लुधाना और कालवा में जो है कहीं ना कहीं चौधर की बात चली हुई है, इनका अपना कैंडिडेट जो है चुनाव मैदान में है। और लोगों से भी बात करेंगे। क्या नाम है ताऊ, क्या काम करते हो?
धूप सिंह। खेती करते हैं।
अच्छा, खेती करते हो। ये बताओ अब की बार किसने बारात में भेजोगे?
राजवीर ने।
क्यों, ऐसी कोई खास बात है क्या?
यो बहुत सेवा करा हल्का की पहले दिन का, कई द, दस सालों से कर रहा है, कोई गांव नहीं छोड़ रखा थी सेवा बिना। बहत्तर गांव से हल्का में एक भी नहीं छोड़ रखा।
कामों की वजह से प्रभावित हो या आपके गांव का है या क्या है?
गा, गांव का है, फिर यो सेवा करे गरीब आदमियों की, गरीब आदमियों ने पूरा शौक दे है यो।
अच्छा, बचपन से आप लोग जानते हो किस तरह का इनकी छवि रही है, क्या लगता है?
इनकी तो बचपन में भी बढ़िया थी जी, इनमें गरीबी भी आली, अरे भी अमीरी भी आली, इनकी छवि वाह रही है जी, बढ़िया।
मतलब कहीं बदलने वाले नहीं लगे?
ना बदलने वाले नहीं लगे जी, ये परिवार ऐसा है जी, जो जबान कर ली तो करे ली।
अच्छा, पिल्लूखेड़ा की अगर आप बात करें, आपके पाँच छह गांव कुंडुओं के भी है, उनका कितना सहयोग और समर्थन रहने वाला है?
पूरा जी, पूरा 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 सौ का सौ परसेंट है जी। पांच गांव कुंडवा के हैं, पांच गांव लुधियाना के हैं, बमेवा, मुरखी, बिरताना, एक बाघेड़ा, ये गांव भी इसके साथ जुड़े हैं जी।
भाई दस गांव, ये बहुत बड़ी बात सामने आ रही है। पांच गांव कहीं ना कहीं कुंडुओं के हैं और पांच गांव यानी लुधियाना, बम्बेवा और ये इनके गांव में आते हैं, मोरखी, अब आपका बागखेड़ा। और बात करा राजवीर शर्मा की, जो ससुराल है सफीदो हल्के का बहुत बड़ा गांव है आठ गांव, वहाँ इनकी जो है ससुराल है। और ब्राह्मण होने की वजह से पच्चीस हज़ार वैसे भी इनके वोट हैं, तो लगभग पैंतीस हज़ार तो इनकी जो है कहीं ना कहीं स्टार्टिंग दिख रही है, क्योंकि पिछली बार जब मैं बात करूँ अट्ठाईस हज़ार से जो है एमएलए बन चुके थे जसवीर देसवाल, और अब की बार मुकाबला कहीं ना कहीं एक तरफा नज़र आ रहा है, क्योंकि पैंतीस हज़ार से स्टार्टिंग हो रही है, तो एक बड़ा फेरबदल कहीं ना कहीं राजनीति में होने वाला है। और लोगों से भी हम बात करांगे। क्या नाम है जी अपना?
फतेह सिंह जी।
गांव कौन सा है?
बुरान जी।
अच्छा, बुरान वाले अब की बार चौधरी की लड़ाई शुरू कर दिया, क्या लगता है?
बहुत बढ़िया लगता जी, हमारा भाई यहाँ पर रहा है, पढ़िया भी है, अच्छे काम किए इसको। जिस तरह हमारे मतलब यहाँ पिल्लूखेड़े सभी के लिए एम्बुलेंस छोड़ी है, मंदिर का काम कह दिया भाई यहाँ पर एक जनरेटर रखना है, इसने कि, कितने पैसे का आएगा जी, पचास हज़ार का हो कितने का हो, वो रखवा दिया है। खेलों में जब भी बुलाया हमें हमारे भाई जब भी मतलब हमारे पास आया है और सहयोग दिया है। और छत्तीस बरादरी का हमें हमारा हमारा नहीं, छत्तीस बरादरी के लिए बुरान के लिए एक बड़े महत्व की बात है। बहुत बढ़िया भाई है, हम इसका बड़ा साथ देंगे और इसको चंडीगढ़ पहुंचाएंगे जी।
अच्छा, बात करी जाए चुनाव बहुत नज़दीक है, क्योंकि दिल्ली का चुनाव हो चुका है और चंडीगढ़ का चुनाव जो है शुरू हो चुका है, तेईस तारीख को नतीजे आने वाले हैं। पार्टी कोई मौका देती है तो ठीक है, अगर नहीं पार्टी देती तो आप लोगों का क्या मूड रहने वाला?
हम अपने भाई के साथ हैं, हमें अपने भाइयों को लेकर, हमारा कालवा गांव है, जिस तरह मतलब पाँचों गांव कुंडुआ में पड़ते हैं, छः गांव, हम कुंडू इसका साथ देंगे हमारे भाई का। और लुधियाना रहा, फिर बाकी और गांव बहुत रहे, पाँच छः गांव हुए हैं, हम साथ देंगे अपने भाई का।
अच्छा, बात करी जाए आप भी कुंडू हो, क्योंकि कुंडुओं का यहाँ पिल्लूखेड़ा में अच्छा प्रभाव माना जाता है, जाटों का एक बड़ा गोत्र है, पिल, पिल्लूखेड़ा ब्लॉक में पाँच गाँव कुंडू के छः गाँव आते हैं। छह गाँव अगर समर्थन में आ जाते हैं, प्लस ब्राह्मण प्लस जाट प्लस बैकवर्ड, ऐसे में आंकड़ा कहीं ना कहीं दूर जाने वाला है। क्या लगता होगा?
नहीं जी, दूर नहीं जाने देंगे।
दूर इन द सेंस मतलब बढ़ने वाला पैंतीस चालीस हजार।
हाँ जी, खूब जाएगा, मतलब इनकी अच्छी पहचान है, मतलब इस साइड में भी मतलब चुगरदे हमारे गाँवों की अच्छी पहचान है, मतलब अपने भाई का पूरा साथ देंगे हम।
पिछली बार जसबीर को आप लोगों ने बनाया था यहाँ से, अब की बार क्या रहने वाला?
अब की बार तो नहीं है जी, अब की बार हमारे भाई के साथ चलेंगे, उनको भी साथ लेके चलेंगे। वो पिछली बार बन चुका था, अब अपने भाई को लेके चलेंगे, रिक्वेस्ट करेंगे अपने।
कहीं ना कहीं चौधर यहाँ पिल्लूखेड़ा लाने की जो है कहीं ना कहीं लोगों की तैयारी हो चुकी है, क्योंकि पिछली बार इन्होंने खुल के जो है जसवीर देसवाल का इन लोगों ने साथ दिया था, उनको विधायक बनाया था। अब की बार ये अपनी चौधर के लिए जो है इन्होंने ऐलान कर दिया है। और भी लोगों से हम बात करेंगे। कुंडू जी हमारे साथ हैं। क्या क्या लगता है अब की बार क्या होने वाला है?
भाई साहब आपका धन्यवाद। इस बार जो एक इलेक्शन हो रहा है ये बहुत बड़ा महत्व रखता है। हर इंसान पढ़ा लिखा हो गया है और हर चीज़ वो समझता है, क्योंकि एक जो पहले हमने हर आदमी को बरत के भी देख लिया, जो एक बार इधर आकर के हर आदमी रिक्वेस्ट करता है कि मेरे को बनाओ, मैं ये कर दूंगा वो कर दूंगा, वो बाद में दर्शन भी नहीं देता। दूसरी बात, एक पढ़ा लिखा जवान, देश सेवा अभी समाज सेवा, और समाज सेवा खाली इस पिल्लूखेड़ा ब्लॉक के लिए नहीं है, इनकी है तिहत्तर गाँव की। और इधर की जो कहानी इससे पूछोगे तो काफ़ी टाइम लग जाएगा। जैसे बहुत ज़रूरी चीज़ें होती हैं, मेन क्या होती है, शिक्षा और मेडिकल। दूसरा, कुछ गरीब बच्चों की किसी भी विधायक ने या किसी भी मंत्री ने आज तक ये नहीं बोला कि मैं एक बच्चे की फ़ीस भरूंगा। इन्होंने पूरे हल्के के अंदर ये बोला हुआ है, जिस भी माँ बाप के पास पैसे नहीं है, जो बच्चा पढ़ना चाहता है उसकी फ़ीस देने के लिए मैं तैयार हूँ।
सेना में रह चुके हैं, जवान हैं। जवान जो है कहीं ना कहीं एक ईमानदारी का ठप्पा माना जाता है। अगर जवान राजनीति में आएंगे कितना सुधार आपको लगता है कि?
ऐसा है, हमारा जो एक सैनिक भाई है, ये इनको दो प्रकार की बातें बताते ही नहीं। ये सिर्फ एक देश के लिए ही काम करते हैं और देश हित की बात ही इनके दिल में आती है। इनका जो ये घुमाना बुढ़ापे के अंदर या लोगों की ख़राब हालत करना, वो शिक्षा उधर नहीं मिलती। उधर एक ही हुक्म मिलता है कि भाई ये काम करना है। और इनकी नीति रहती है साफ़ सुथरी और छवि, क्योंकि राजनीतिक से इनका कोई ताल्लुकात नहीं है। उधर भी देश सेवा बताते हैं और देश सेवा के प्रति ही कूटनीति भरी जाती है ट्रेनिंग के अंदर कि भाई आपने देश की ही रक्षा करनी है। और वही नीति इनके अंदर है कि भाई मेरे को पूरे हल्के का सुधार करना है, न कि एक पिल्लूखेड़ा ब्लॉक का, पूरे हल्के को साथ लेके चलना है। रही बात जो ये गांव के अंदर क्या करते हैं लोग, बोला छत्तीस बरादरी, फौजी आदमी की कोई बरादरी नहीं होती, ये सैंतीसवीं जात होती है जो फौज की होती है। वो हर आदमी को आदमी मानते हैं हर औरत की इज्जत वो हमारी कहीं पर भी है, वो वो माँ बहन बेटी वो सब हमारा है, जितना भाईचारा वो सब हमारा है। हम किसी बरादरी से ताल्लुकात नहीं रखते, हम हर आदमी की इज्जत करना जानते हैं। फौज के अंदर यही नीति सिखाई जाती है और वही कार्य करना है। इस हल्के के अंदर जो ये जात पात का भेदभाव जो ये छोटा बड़ा ये समझते हैं कि भाई ये हो गया वो हो गया, ऐसा नहीं है। राजवीर एक फौजी है, पूर्व नौसैनिक है, सूबेदार मेजर से रिटायर है। सूबेदार मेजर बनना कोई आसान काम नहीं होता, उसको बहुत ज़्यादा रगड़ा लगता है इस पद को पाने के लिए। स्टार्टिंग से रगड़ा शुरू हो जाता है और लास्ट में जाकर ये पद मिलता है इंसान को। तो उसकी नीति यही रहेगी कि मैं सभी को साथ लेकर चलूँ।
पिछली बार विधायक बने थे, आठ हज़ार लोगों को रोज़गार देने की बात कही थी कि अब की बार मेरे को बना दो, क्योंकि मुझे अब मेरी अपनी खुद की इंडस्ट्री में आठ हज़ार लोग सफ़ीदों के जो काम कर रहे हैं। अभी मैं विधायक भी नहीं हूँ, अगर मैं विधायक बन गया तो हज़ारों की संख्या में लोग बाहर जाएंगे। आपके गांव से कितने लोग रोज़गार उनको मिला और कितने लोग बाहर गए?
<laughs> ऐसा है भाई साहब, ये तो एक ए, मैंने बताया ना आपको, मैंने किसी का नाम भी नहीं लिया। हमने सब आदमियों को जितने भी विधायक इधर हल्के के अंदर बने हैं, ठीक है भाई साहब डिफेंस में थे, लेकिन सुनते तो हैं, गांव तो बसा हुआ है, हर आदमी हर आदमी की बात बताता है। ये तो अपने मुंह से किसी की बुराई भी नहीं कर रहे और न हम कह रहे अभी भी, लेकिन हमने उनको देखा है ग्राउंड पर, ग्राउंड पर उनका कोई कार्य नहीं है जो होना चाहिए था। होने के लिए क्या होता है, देखो मेन चीज़ क्या होती है, रोज़गार। रोज़गार कहाँ से मिलेगा? जब शिक्षा हमारे पास होगी, मेडिकल सुविधा होगी। जब वही चीज़ वो नहीं दे पा रहे किसी को भी, वो आप अपना पेट पाल रहे हैं। अब ये तो एक बिजनेसमैन आदमी है, मान लो आपने देसवाल साहब के बारे में बोला है तो देसवाल साहब तो एक बिजनेसमैन आदमी है, बहुत बड़ा आदमी है। तो उसने एक छोटा जो परिवार है ना उसकी तरफ ध्यान नहीं दिया। तो उनकी सोच है न कि हम उनको गलत करें न ठीक करें, लेकिन उनके खुद के विचार क्या हैं, उन्होंने सोचना चाहिए था कि भाई मेरे पीछे भी एक पब्लिक है, पूरा हल्का मेरे साथ है। तो उन्होंने आना चाहिए था, देश के अंदर घूमना चाहिए था, मिलना चाहिए था, भाई दुख सुख की बात पूछनी चाहिए थी, वो तो उनकी ड्यूटी है। लेकिन एक फौजी आदमी का कर्तव्य तो ये हो जाता है कि ये तो खुद जाने वाला इंसान है, ये किसी को बुलाएगा नहीं, ये खुद जाएगा उधर कि भाई दुख सुख क्या है वो बताओ मेरे को, मैं इस कार्य को करूँगा।
और भी लोगों से हम बात करेंगे लगातार। क्या नाम है जी अपना?
भैया राम जी।
भैया राम जी, गांव कौन सा अपना?
बुरायण जी।
बुरायण। बुरायण वाले अब की बार क्या अब की बार दाव पेच लगाने वाले हैं?
ऐसा जी, राजवीर शर्मा सत्रह साल से समाज सेवा में जुटा हुआ है, गरीबों की सहायता करता है, एम्बुलेंस सुविधा दी है हल्कों को, जगह जगह वाटर कूलर टिकवा रखे हैं, बस स्टैंड पर सुधार सुधारीकरण कराया है और जगह जगह गरीब बच्चों को की पढ़ाई के लिए फीस देता है और खेलों में योगदान देता है। इसीलिए राजवीर शर्मा एक समाज सेवी है, काफ़ी दिन से हल्के की सेवा कर रहा है, हम तो इसी को वोट देंगे जी।
इनको ही वोट दोगे आपने ये भी बता दिया, लेकिन और लोगों से कैसे वोट लोगे?
और लोगों जी सारे समाज को साथ लेके चलने वाला आदमी है, सभी समाज का भला करता है। कोई भी समाज में कोई गरीब है, कोई बीमार है, सबकी सहायता करता है, इसलिए सारा समाज इसके साथ है।
क्या नाम है जी अपना?
वीरेंद्र नाम है।
क्या काम करते हो?
ये खेती बाड़ी का करा जी।
अच्छा, खेती बाड़ी का काम करते हो। अब की बार किसान किसको अपना जो है किसान जो है अब की बार नेता चुनने जा रहे हैं?
हम तो राजवीर शर्मा चुनांगे जी।
क्यों?
बड़ी आदमी है जी, सब के बीच में रहनी आदमी है, समाज के बीच में रहनी आदमी है, सोशल वर्कर आदमी है, बढ़िया काम करनी आदमी है जी।
क्योंकि आपको भी पता है एक नारा आया था जय जवान और जय किसान, और जहाँ जवान आ जाते हैं वहाँ किसान ऑटोमेटिक आ जाता है। क्या वही कारण रहेगा?
हाँ, बहुत बढ़िया आदमी जी, जमींदार का बड़ा गरीबी देखी है, सारा सौदा देखा जिनती शुरू तो आदमी गरीब देख, जिसने गरीबी देख ली सब सौदा रह एक आदमी के साथ में चलनी आदमी है जी।
भाई हम जो है गांव बुरायण में पहुंचे थे जहां Rajveer Sharma door to door कर रहे हैं, और भी लोगों से हम बात करेंगे। क्या नाम है जी अपना?
राजपाल शर्मा।
शर्मा जी, क्या लगता है आपकी बार चंडीगढ़ किसको बारात में भेजने वाले हो?
राजवीर शर्मा को जी।
क्या कारण मानते हो?
शुरू से ही देखा है जी इनको, मतलब समाज की <clears throat> सेवा के लिए तत्पर रहते हैं, पढ़े लिखे हैं, काबिलियत है, और अगर भाग्य ने साथ दिया तो सभी को सुविधाएं अच्छी मिलेंगी।
अच्छा, भाग्य पे काम के अभी आप इंतजार करोगे या अपनी मेहनत पे विश्वास है?
मेहनत भी साथ में चलेगी जी, भाग्य भी साथ में चलेगा।
दोनों चीज़ों को साथ में लेके चलने वाले हैं। क्या नाम है जी अपना?
सूरजभान।
सूरजभान जी, अब की बार अ, किसको विधानसभा चंडीगढ़ भेजने वाले हो?
राजवीर शर्मा जी को।
गांव कौन सा अपना?
बुरायण।
मतलब बुरायण वाले ने अब की बार जो है मन बना लिया क्या राजवीर शर्मा ही?
हाँ, पूरा का पूरा छत्तीस बिरादरी ने मन बना लिया और इनको चंडीगढ़ भेजेंगे।
क्यों, गांव की चौधर की बात है या कोई समाज सेवा की?
नहीं, सारे ही सफीदों हल्का में भी, पिल्लूखेड़ा हल्का में सारी सारी इनका छवि बढ़िया है, ईमानदार हैं और ये दानी हैं और जगह इनको पूरा दान देव हैं और बहुत बढ़िया है, नेक हैं और जगह जगह ठंडे पानी की प्याऊ वगैरह सब कुछ इंतजाम कर रखा है इनने।
लोगों का सीधा आपने देखा तस्वीरों में लोग इनके काम से कहीं ना कहीं प्रभावित नजर आ रहे हैं और इनकी जो समाज सेवा है कहीं ना कहीं वो आगे आ रही है, जिसकी वजह से लोग जो है इनके समर्थन में आ रहे हैं और लगातार जो है इनका कुनबा कहीं ना कहीं बढ़ता जा रहा है। और इन्होंने जो है ताल हाथ से जो है ठोक दी, वैसे तो पहले भी इन्होंने ऐलान कर दिया था, लेकिन अब जो है सफीदों के बुरायण गांव से उन्होंने शुरुआत कर दी है चुनाव की, चुनाव का जो है बिगुल बजा दिया है और चुनाव के लिए उन्होंने अभी डेरा जो है अपना सफीदों के अंदर, क्योंकि अगर वो विधायक बन भी जाते हैं उनका कहना है साफ तौर पे कि वो बुरायण, कालवा या लुधाना में आपको यही मिलेंगे या पिल्लूखेड़ा मंडी में उनका मकान रहेगा। 24 घंटे वो लोगों के बीच सेवा करने वाले हैं। ये तो समय बताएगा कि कौन चंडीगढ़ बारात में जाएगा और कौन नया न्यू रहेगा। लगातार देखते रहिए और बने रहे Khabar Tahalka के साथ। आपका धन्यवाद।